नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का The Study Line में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करने वाले हैं, जहां से एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है, वो है फ्रेंड्स pH value. ठीक है, pH value से बहुत ही इंपॉर्टेंट सब क्वेश्चंस पूछा जाता है, यानी कि pH value पूछा जाता है, pH मान पूछा जाता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ से हम लोग एक ट्रिक से जो है कवर करेंगे इस वीडियो को, तो आप लोग अंत तक देखिएगा। अब जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है उनको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि पीएच का फुल फॉर्म होता क्या है। तो फ्रेंड्स पीएच का फुल फॉर्म होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन। ठीक है, यानी कि हाइड्रोजन की शक्ति। अब ये फ्रेंड्स इसकी खोज कब हुई थी pH value की, तो 1909 में, जिस जो कि सोरेनसन ने की थी। ओके, अब चलिए हम लोग ट्रिक की ओर बढ़ते हैं और वैल्यू को देख लेते हैं। फ्रेंड्स सबसे पहला क्वेश्चन आता है आप लोगों का जल। ओके, तो जल का pH मान कितना होता है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सात। अब हम लोग ट्रिक से कैसे याद करेंगे, देखिए फ्रेंड्स, जल के बिना क्या आप आप लोग एक भी दिन रह सकते हो क्या? नहीं, आपको सप्ताह में सात दिन होता है, इसलिए आपको सातों दिन जल चाहिए होता है। ओके, तो इस तरह से आप लोग सप्ताह में सात दिन यानी कि जल आपको सातों दिन चाहिए, इस तरह से सात होगा। अब हम लोग फ्रेंड्स जान लेते हैं कि जब भी कोई चीज़ जो है फ्रेंड्स, यानी कि किसी भी चीज़ का जब pH मान सात होता है तो वो उदासीन होता है। कैसा होता है? उदासीन होता है। ओके, अब जब भी कोई जब भी कोई वस्तु का pH मान नीचे होता है यानी सात से कम होता है तो वो अम्लीय धीरे धीरे होता चला जाता है। जिस चीज़ का pH मान जितना कम होगा वो उतना ही अम्लीय होगा। ओके, अगला ऊपर आता है फ्रेंड्स क्षारीय। जो वस्तु का मान pH मान उसका सात से ऊपर होगा वो जो है क्षारीय होगा। ओके, सात से ऊपर क्षारीय, सात से नीचे अम्लीय। ओके, अगला आता है फ्रेंड्स नमक का pH मान। अब ये नमक का pH मान कितना होता है फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सात। नमक का pH मान सात होता है। जिस प्रकार हम लोग जल के बिना एक भी दिन नहीं रह पाते हैं, उसी तरह हम लोग को हर एक भोजन में फ्रेंड्स नमक चाहिए होता है, यानी कि सप्ताह में सातों दिन में जो है फ्रेंड्स नमक चाहिए होता है। तो नमक और पानी हम लोगों को सातों दिन चाहिए होता है, इसलिए इसका राइट आंसर सेवन हो जाएगा। और आंसू का pH मान दोनों का एक होता है, यानी कि कितना होता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सेवन पॉइंट फोर। दोनों का pH मान एक होता है। इसे हम लोग ट्रिक से याद करेंगे, कैसे, दोनों को रिलेट करके। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही झकास ट्रिक है। देखिए आप लोग सुने होंगे कि कोई भी जब कैंप लगता है, ब्लड कैंप लगता है फ्रेंड्स, यानी कि ब्लड डोनेट करने के लिए कैंप लगाया जाता है, ठीक है, तो वहाँ पे अगर आपको बोला जाए फ्रेंड्स कि आप लोग सप्ताह में सात दिन ब्लड को डोनेट कीजिए, तो आप लोग करोगे क्या? नहीं करोगे। क्यों नहीं करोगे? क्योंकि अगर आप सप्ताह में सात दिन डोनेट करने लगोगे तो आपके शरीर में तो खून बचेगा ही नहीं। तो आप लोग क्या कहोगे? तो चलो भाई अगर इमरजेंसी है तो हम लोग जो है सात दिन में आप लोगों को चार दिन ज़रूर डोनेट कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि तीन दिन तो अब खा पी करके फिर से ब्लड तो बनाना ही पड़ेगा ना, इसलिए तीन दिन को छोड़ देंगे, यानी कि चार, यानी कि सेवन पॉइंट फोर, यानी कि आप लोग सात दिन में चार दिन ज़रूर दे सकते हो क्योंकि इमरजेंसी है, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, आप सेवन पॉइंट फोर को कैसे आंसू से रिलेट करेंगे? देखिए फ्रेंड्स, जब आपको ब्लड के लिए आपके आपके शरीर में नीडल को यानी कि सुई को चुभोया जाएगा फ्रेंड्स, तो आपको दर्द होगा, दर्द से आपके आंखों में आंसू आएगी, ठीक है। तो जितना दिन आपके शरीर में ब्लड को निकाला जाएगा आपके शरीर से, यानी कि शरीर में जितना दिन सुई को चुभोया जाएगा उतना दिन आपके आंख से आंसू निकलेगा। तो इस तरह से आप लोग याद रख सकते हैं, रक्त और आंसू दोनों का सेवन पॉइंट फोर। उम्मीद है समझ में अच्छे से आ गई होगी। ओके, अगला है फ्रेंड्स, नींबू का pH मान कितना होता है? तो नींबू का pH मान तो आप लोग समझ रहे होंगे, नींबू काफ़ी खट्टा होता है, तो सबसे खट्टा कब होगा? जो सबसे कम होगा, सेवन यानी कि two point two. Okay, two point two इसका राइट आंसर होगा। अब हम लोग कैसे याद कर सकते हैं? जब भी फ्रेंड्स आप लोग जाते हैं सब्जी खरीदने, तो आप पूरे सब्जी खरीद लेते हैं, उसके बाद आपके पास में पाँच रुपया बच जाता है, तो आप लोग क्या करते हो कि चलो यार देखते हैं नींबू कहाँ है, तो आप लोग क्या करते हैं, पाँच रुपये देते हो और दो दो यानी कि जोड़ा लेकर के चले आते हो, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग रिलेट करके याद रख सकते हो। अगला आता है फ्रेंड्स, दूध का pH मान। दूध का pH मान कितना होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 6.4। दूध का pH मान 6.4। आपको पता होगा फ्रेंड्स, दूध जो है काफ़ी महंगा हो चुका है अब धीरे धीरे, ठीक है। अब जो है चौंसठ रुपया के जी हो चुका है दूध। कितना हो चुका है? चौंसठ रुपया के जी। सीधा याद रखना है, दूध अब चौंसठ रुपया के जी हो गया, यानी कि सिक्स पॉइंट फोर। ओके, अगला है फ्रेंड्स, सिरके का pH मान। सिरके का pH मान फ्रेंड्स अगर आपको पता है तो आप मेरे साथ बोलिए, इसका ऑप्शन नंबर ए राइट होगा 2.4, क्योंकि नींबू का जो 2.2 होता है फ्रेंड्स उससे 0.2 जो है अधिक होता है, ठीक है, 0.2 अधिक होता है सिरके का 2.4, ठीक है। अगला आता है फ्रेंड्स शराब का pH मान। तो शराब का pH मान 2.8 होता है, ठीक है। अब हम लोग कैसे इसे रिलेट करेंगे, देखिए शराब यानी कि शराबी से रिलेट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, घर से तो दो आदमी मिलकर के निकलता है शराब पीने के लिए, है कि नहीं, लेकिन क्या होता है ना, रास्ते में उसके दोस्त लोग भेट जाते हैं। होता ही ऐसा, क्या है कि जो शराब पीने वाला है, जो पियक्कड़ टाइप के लोग हैं, उसका जो है बहुत सारा दोस्त होता है, है कि नहीं। तो जहाँ घर से दो आदमी मिलकर के निकलता है, सामने रास्ते जाते जाते बहुत सारे दोस्त हो जाते हैं, धीरे धीरे बढ़ करके वो दो से आठ हो जाता है, ठीक है, क्योंकि पीने में तभी मज़ा आएगा जब एक झुंड रहेगा। तो दो से आठ हो गया यानी टू पॉइंट एट, ठीक है। चलिए अगला देखिए फ्रेंड्स क्या है, मानव लार। ये तो आसान है, मानव लार का pH मान 6.5 से 7.5 होता है, लेकिन एक्चुअल में आपको 6.5 याद रखना है, ठीक है। मानव लार ये तो आसान है। अगला देखिए फ्रेंड्स, समुद्र जल का pH मान कितना होता है? तो आपको पता होगा फ्रेंड्स, समुद्र का जल काफ़ी खारा होता है और यानी कि क्षारीय होता है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सेवन से आपको काफ़ी ऊपर चलना पड़ेगा, है कि नहीं? दिमाग अप्लाई कीजिए फ्रेंड। तो 6.4 तो होगा नहीं, seven point two, two point seven, four तो होगा नहीं, और 7.2 भी नहीं होगा, क्योंकि समुद्र का जल काफ़ी खारा होता है। आप लोग दिमाग से भी सोचिएगा। तो इसका राइट आंसर होगा 8.4, ठीक है फ्रेंड्स। अगर जिसको याद नहीं रहे तो आप लोग दिमाग से सोचिएगा आखिर वो अम्लीय होगा या क्षारीय होगा। अगर अम्लीय होगा तो कितना अम्लीय हो सकता है, दिमाग से सोचिएगा। अगर ज़्यादा होगा तो वो जितना कम होगा उतना ही ज़्यादा होगा अम्लीय, और ऊपर में जितना ज़्यादा मान रहेगा उतना ही क्षारीय होगा, ठीक है। तो आप लोग इसे याद रख सकते हो 8.4, ठीक है। अगला देखिए क्या है फ्रेंड्स, अगला है मूत्र का pH मान कितना होता है। तो सीधी बात है फ्रेंड्स, आप लोगों को सबको पता होगा मूत्र का pH मान सीधा एकदम 6 होता है, ठीक है, सीधा एकदम 6 होता है मूत्र का pH मान। अगला है फ्रेंड्स, pH पैमाने का पता किसने लगाया था? तो मैंने आपको ऊपर में ही बताया था, सोरेनसन ने लगाया था। किसने? सोरेनसन ने। अगला आता है फ्रेंड्स, किसी व्यक्ति का जो रक्त में pH मान में फ्रेंड्स कितना परिवर्तन होने पर उसकी मृत्यु हो जाती है। आप लोगों के सामने ऑप्शन है, आप लोग ऑप्शन दे करके बताइएगा कि कितना इसका राइट आंसर होगा। फ्रेंड्स इस तरह से मैंने आपको जो भी इंपॉर्टेंट ट्रिक था pH value का वो करा दिया। एकदम देसी ट्रिक था, जनरल ट्रिक था, जो आम तौर पे भागा दौड़ में होता है फ्रेंड्स। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी। फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छा लगा हो तब इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और छोटा सा प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। फ्रेंड्स अगर अभी अभी तक नए हैं मेरे चैनल पर तो चैनल को चैनल के साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस कर लीजिए। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।